वेलकम फ्रेंड्स, एस्प्रेंट्स फावर में आपका स्वागत है। दोस्तो बहुत सारे कैंडिडेट्स रिजल्ट का वेट करना हैं और रिजल्ट कब आएगा ये सोच रहे हैं। दोस्तो आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें। चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं लाश्ट येर से अगर हम कंपेर करें। लाश्ट येर को देखना बहुत इंपोर्टेंट होता है। दोस्तो क्यूंकि लाश्ट येर अगर मेंस एक्जाम की डेट की बात करें। तो वो 21st January को हुआ था लाश्ट येर और इस बार भी डेट 20 January है। तो दोस्तो एक दिन का फरक है कम हुआ है। तो अगर बात करें आईपेस क्लग प्री 2017 के एक्जाम डेट की तो अगर एक्जाम देखें वो 2, 3 और 9 और 10 दिसंबर को ये एक्जाम कम्प्लीट हुआ था। अगर हम बात करें डेट और मेंस एक्जामनेशन की तो मेंस का एक्जाम 21st January 2018 को हुआ था और रिजल्ट डेकलेरेशन आप देख सकते हैं 29 दिसंबर को इसका रिजल्ट डेकलेरेशन हुआ था। इसका मतलब है कि लास्ट येर 29 दिसंबर को रिजल्ट डेकलेर हुआ था और एक्जाम डेट की बात करें मेंस की तो लास्ट ये थी 21st January 2018 दोस्तों आप यहां से लॉजिक देख सकते हैं अगर हम बात करें इस बार की आईवपीस क्लरक्पी 2018 के रिजल्ट डेट की बात करें तो 13, 14, 15 और 16 दिसंबर को ये एक्जाम फिनिस हो गया था और मेंस एक्जाम की बात करें तो दोस्तों मेंस एक्जाम होना है इसका 20 जनवरी को दोस्तों लास्ट ये 21 जनवरी था और इस बार 20 जनवरी है तो आप देख सकते हैं बिलकुल भी फर्क नहीं है डेट्स में तो प्रीकर जो रिजल्ट है वो 29 दिसंबर को रिलीज हो जाना चाहिए 80% चांस है कि कल रिजल्ट आ जाएगा अब सेकंड बात करते हैं अगर कल रिजल्ट नहीं आता दोस्तों अगर 29 को रिजल्ट नहीं आता तो आप देख सकते हैं कि जो 30 है वो संडे है और उसके बाद होती बैटल यूज होगी केंडिडेट्स के लिए तो उम्मीद लगा जा रही है लेकिन 80-90% चांस है कि रिजल्ट आपका कल डिकलेर हो जाएगा तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो आपको कैसी लगी यह आप कमेंट कर सकते हैं और आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले है झाल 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 झाल